नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज चैनल JJN News और मैं पल्लवी एक बार फिर हूं हाजिर आपके सामने एक खास खबर के साथ। हल्द्वानी में आज भारतीय जनता पार्टी के कुमाऊं संभाग कार्यालय में प्रदेश महामंत्री आदित्य कोठारी ने प्रेस वार्ता करके आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर ग्रास रूट स्तर पर पार्टी की तैयारी के बारे में जानकारी दी। आदित्य कोठारी ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर प्रत्येक बूथ में पिछले मतदान की अपेक्षा इस बार पार्टी के पक्ष में 10 प्रतिशत अधिक मत प्राप्त का लक्ष्य दिया गया है। इसके साथ ही लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में कैटेगरी बनाकर विधानसभाओं को रखा गया है और उनके प्रदर्शन में सुधार के लिए पार्टी पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं को विभिन्न लक्ष्य दिए गए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की चुनावी तैयारी को देख विपक्ष घबरा गया है और चुनावों में विपक्ष के सभी प्रत्याशियों की जमानत जब्त होगी।
इस चुनाव में भी खड़ी नजर आ रही है।
निश्चित रूप से यह जो भी चुनाव अभी तक संपन्न हुए हैं उत्तराखंड के अंदर, इन सभी चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का साथ यहाँ की जनता ने दिया है। और जो भी हमारे कार्यक्रम हो रहे हैं, जो भी हमारे नेताओं के दौरे हो रहे हैं, हमारे चाहे वो जिला स्तर का ही नेता क्यों नहीं हो, सभी में, और अभी जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी का सभी जिलों में कार्यक्रम हुए हैं, मातृशक्ति के कार्यक्रम हुए हैं, हमने लखपति दीदी के सम्मेलन किए हैं, स्वयं सहायता समूह के भी सम्मेलन किए हैं, अपार जनसमूह जो उन कार्यक्रमों में जुड़ा है, निश्चित रूप से वो इस बात का संकेत देता है कि उत्तराखंड की जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ में है। और पिछली बार जो मत भारतीय जनता पार्टी को मिला है उससे भी कहीं अधिक मत जो है भारतीय जनता पार्टी को इस समय मिलेगा। और मेरा पूरा विश्वास है कि उत्तराखंड की पांचों सीटों पर हमारे विरोधी प्रत्याशियों की जमानतें जब्त होंगी।
सर आप हाँ।
निश्चित रूप से हम लोग सौभाग्यशाली हैं, हम इस बात के लिए गौरव करते हैं कि उत्तराखंड पहला राज्य है हिंदुस्तान का जहां यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हुआ होने जा रहा है। उत्तराखंड की विधानसभा ने, विधानमंडल ने इसको पारित किया है। महामहिम राष्ट्रपति के द्वारा भी इसको हस्ताक्षर करके यथाशीघ्र मुझे लगता है कि लोकसभा चुनाव की घोषणा से पहले यह उत्तराखंड में लागू होगा।
फिलहाल इस खास खबर में बस इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहे JJN News. धन्यवाद।